Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेकर बात करेंगे national institute of technology Hamirpur द्वारा एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आज जारी किया गया है, जिसमें कि आपके नॉन टीचिंग के बहुत सारे वैकेंसी जो है वो फिल होंगी। तो आप देखते हैं टोटल पदों की अगर मैं बात करूं तो टोटल पद ये 84 है, जिसमें कि सबसे पहला आपका सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर की, यहाँ पे आप देखते हैं दो ये पद है, यूआर कैटेगरी के लिए दोनों पद है। लेवल ट्वेल्व पे रखा गया है। जो सैलरी रहने वाली है आपकी वो अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख बानवे हज़ार आपकी सैलरी रहने वाली है। सेकंड जो वैकेंसी है वो आपकी साइंटिफिक ऑफिसर की, इसमें भी आपकी सैलरी छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ रहने वाली है। इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी वो हम बाद में आपको बताते हैं, पहले वैकेंसीज देख लेते हैं। ये भी दो पद है। उसके बाद यहाँ पे आप देखते हैं सुपरिटेंडेंट के चार पद है, यूआर कैटेगरी के लिए है और एक इसमें ओबीसी कैटेगरी के लिए है। इस तरह से टोटल पाँच पद भरे जाएंगे। सैलरी इसमें आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रहेगी। पर्सनल असिस्टेंट का एक पद है जिसमें सैलरी आपकी सेम रहेगी यही। और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट के यहाँ पे टोटल बारह पद भरे जाने हैं, जिसमें आपकी जनरल यूआर कैटेगरी के लिए छः हैं, S C S T O B C के लिए, एस एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पे एक एक पद है और तीन पद ओ बी सी के लिए है। इस तरह से बारह पद ही भरे जाएंगे। सैलरी इसमें जूनियर असिस्टेंट में और आपकी जूनियर असिस्टेंट की सैलरी है इक्कीस हज़ार सात सौ से सिक्सटी नाइन वन हंड्रेड। फिर सीनियर असिस्टेंट की भी तीन पद भरे जाएंगे, एक ओबीसी में भरा जाएगा। टोटल चार पद है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ इसकी सैलरी रहने वाली है। फिर आपका टेक्निकल हायर की कैडर की बात करें तो टेक्निकल असिस्टेंट के ये इसमें पद भरे जाएंगे, जिसमें टोटल अठारह पद भरे जाएंगे। ये नौ इसमें यूआर कैटेगरी के लिए, एक ईडब्ल्यूएस के लिए है, दो एससी के लिए, एक आपका एसटी के लिए, पाँच ओबीसी के लिए है। अठारह ये पद भरे जाएंगे टोटल, जिसमें पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ आपकी सैलरी रहने वाली है। जूनियर इंजीनियर के दो पद है, दोनों यूआर कैटेगरी के लिए हैं। और इसमें स्टूडेंट एक्टिविटी एंड स्पोर्ट्स यानी कि एस ए एस असिस्टेंट के दो पद है, दोनों यूआर कैटेगरी के लिए है। और आपका लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के भी दो पद है, इसमें भी सैलरी आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रहने वाली है। फिर आपका टेक्निकल लोअर कैडर की बात करें तो Technician के यहाँ पे बाईस पद, सबसे ज़्यादा जो पद है इसमें Technician के भरे जाएंगे, जिसमें कि जनरल यूआर के ग्यारह पद है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो हैं, एससी के लिए तीन है, एसटी के लिए एक है और ओबीसी के लिए तीन पद है, सॉरी पाँच पद भरे जाने हैं। इक्कीस हज़ार सात सौ से सिक्सटी नाइन वन हंड्रेड आपकी सैलरी रहने वाली है। सीनियर Technician में सात टोटल पद ग्यारह हैं, सात यूआर कैटेगरी के लिए हैं, एक एक पद एससी और ईडब्ल्यूएस के लिए, दो पद ओबीसी के लिए हैं। ग्यारह पद टोटल भर जाएंगे, पच्चीस पाँच सौ से इक्यासी एक सौ आपकी सैलरी रहेगी। फार्मासिस्ट का एक पद है जो यूआर कैटेगरी में भरा जाएगा, उनतीस दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ इसमें पद आपको जो सैलरी है वो मिलेगी। टोटल यू आर कैटेगरी के लिए फिफ्टी टू पद है और ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच है, एस सी के लिए सात है, एस टी के लिए तीन है, सत्रह ओ बी सी के लिए है, एटी फोर इस तरह से ये टोटल आपके हो गए पद। अब इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट पदों के लिए अलग अलग जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई हैं जिस पे हम आएंगे। फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एग्जामिनेशन फ़ीस और प्रोसेसिंग फ़ीस आपसे कितनी ली जाएगी। यू आर कैटेगरी और ओ बी सी कैटेगरी और आपका ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पे फ़ीस जो टोटल रहने वाली है वो पंद्रह सौ फीस रहेगी और S C, S T, P W D, women candidate के लिए यहाँ पे फ़ीस जो है वो सेवन फिफ्टी रहेगी हाफ। फिर इसमें आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन ही फिल होगा, आपको ऑफलाइन फॉर्म फिलअप नहीं करना है। और आपके जो फॉर्म है वो सोलह तारीख से फिल होंगे, अभी आज से फिल नहीं होंगे ये। और इसमें आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, ये इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। हाउ टू अप्लाई यहाँ पे आप जा सकते हैं सोलह छः से दस सात दो हज़ार तेईस, यानी कि सात जो आपका दस तारीख है वो लास्ट डेट इसके लिए रहने वाली है। अभी आपकी एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप होना सोलह तारीख से शुरू होंगे और आपकी जो फ़ीस है वो भी ऑनलाइन ही सबमिट होगी। आप किसी भी माध्यम से जो आपके ऑनलाइन रहते हैं वो फ़ीस आप सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी गई है, आप यहाँ पे जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इसके लिए एज लिमिट जो पहले वाली वैकेंसी है सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर की, तो इसमें पचास ईयर एज लिमिट रखी गई है और B E B tech M S C in computer science आपके पास होना चाहिए, साथ में एक्सपीरियंस पाँच साल का मांगा गया है। और दूसरी जो वैकेंसी थी आपकी साइंटिफिक ऑफिसर की, उसमें पैंतीस ईयर एज लिमिट रखी गई है, बी ई बी टेक और एम एस सी रखा गया है और साथ में इसमें भी आपको पाँच ईयर का जो employee of the institute serving in the technical assistant two for at least five year, तो ये भी आपका पाँच ईयर का एक्सपीरियंस आप इसमें मान सकते हैं, यही है। फिर cadre ministerial higher and lower में आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो एज लिमिट तो थर्टी है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री रखी गई है और मास्टर डिग्री है तो भी चलेगा। और इसमें आपकी कंप्यूटर की जो नॉलेज है वो आपको होनी चाहिए, knowledge of computer application, word processing की और स्प्रेडशीट की। फिर आगे इसमें जो है पर्सनल असिस्टेंट की जो पद है उसके लिए तीस ईयर एज रखी गई है, फाइव ईयर का रिलैक्सेशन जो कैंडिडेट को मिलता है कैटेगरी एस सी एस टी वालों को। और essential qualification bachelor degree of any, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए डिसिप्लिन। जूनियर असिस्टेंट के लिए बारह पद थे जिसमें आपकी एज सताईस साल रखी गई है और एसेंशियल क्वालिफिकेशन प्लस टू रखी गई है। फिर आपका सीनियर असिस्टेंट में तैंतीस ईयर एज रखी गई है और प्लस टू उसके लिए आपकी होनी चाहिए और पैंतीस वर्ड पर मिनट की आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। फिर टेक्निकल हायर कैडर की बात करें तो यहाँ पे तीस ईयर आपकी एज होनी चाहिए और इसमें first class and equivalent grade of B E B tech M C S में मांगा गया है। जूनियर इंजीनियर में दो पद है, तीस ईयर रखी गई है, बी ई बी टेक और बी टेक इन सिविल मांगा गया है इसमें। इसके बाद जो आपका एस ए एस की है उसमें essential first class bachelor degree मांगी गई है, strong record of participation in sports and drama.
नेक्स्ट में आपका थर्टी ईयर एज रखी गई है, बैचलर डिग्री इन साइंस मांगी गई है आपसे। नेक्स्ट है Technician का, Technician में सीनियर सेकेंडरी प्लस टू होनी चाहिए आपके पास और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए थ्री ईयर का। नेक्स्ट इसमें मांगा गया है सीनियर Technician में ग्यारह पद के लिए, ये भी सेम है, प्लस टू होनी चाहिए एक तो विद साइंस और diploma in engineering three year का आपके पास होना चाहिए। जो आपका फार्मासिस्ट की पद है इसमें आपका साइंस के साथ प्लस टू होनी चाहिए, टू ईयर का डिप्लोमा फर्स्ट क्लास का आपका आपके पास फार्मेसी का होना चाहिए। तो ये कुछ बातें थी इंपॉर्टेंट जो आपके साथ तो इसमें डिस्कस करना ज़रूरी था। बाकी जब फॉर्म फिलअप होना शुरू हो जाएंगे तो हम आपके लिए अलग से वीडियो लेके आएंगे कि किस तरह से आप अपना जो फॉर्म है वो फिलअप कर पाएंगे। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।